हेलो स्टूडेंट, इस लेक्चर में बात करने वाले binary subtraction using ones complement. अगर हम बाइनरी नंबर की बात करें तो यहाँ पर हमें दो कॉम्प्लीमेंट स्टडी करने होते हैं। पहला है हमारे पास 1's complement और दूसरा 2's complement. बेसिकली ये जो कॉम्प्लीमेंट्स है वो जो डेसिमल इक्विवेलेंट होते हैं नेगेटिव नंबर्स, उनको शो करने के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे binary subtraction की, ठीक है। तो यहाँ पर हम 1's complement को यूज करने वाले हैं, तो पहले हम हमारा जो फोकस होगा वो होगा 1's complement को स्टडी करना, ठीक है। अब ये 1's complement निकलता कैसे, इसका कुछ रूल है वो हमको याद रखना। वो रूल क्या है, अगर आपके पास वन है तो आप उसे क्या करें, जीरो से चेंज कर दें, और अगर जीरो है तो उसे आप क्या करें, वन से चेंज कर दें। यानी कि सिंपल सी बात, जीरो को आप वन से रिप्लेस कर दो और वन को आप जीरो से रिप्लेस कर दो तो आ जाएगा आपका 1's complement. एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम देखें, हमारा क्या है, फाइव है, प्लस का फाइव, ठीक है। ये नंबर कैसा है, प्लस का फाइव है, हमने यहाँ पे लिख रखा है फाइव बेस टेन, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि भाई प्लस का फाइव है, तो हम सिंपल इसका जो बाइनरी इक्विवेलेंट है वो किस तरह से लिखेंगे, हम जीरो वन जीरो वन, इस तरह से हम इसको लिखने वाले हैं, जीरो वन जीरो वन, इस तरह से हम इसका लिखेंगे। पर अगर ये नंबर नेगेटिव में हो तो कैसे हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे, तो नीचे हमने जो एग्जाम्पल का इसका सेकंड फॉर्म हमने लिख रखा है ये वाला, यहाँ पर हमने क्या लिख रखा है, n equal to minus five, ठीक है। ये डेसिमल में क्या है, डेसिमल number system है, ये माइनस फाइव है। अब इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, 1's complement का यहाँ पर यूज करेंगे, ठीक है। 1's complement कैसे करना है, अब इसे यहाँ पर थोड़ा ध्यान से देखना है, ठीक है। तो जीरो वन जीरो वन, अभी हमने देखा रूल कि जहां पर वन है वहां उसे जीरो से रिप्लेस कर दो और जीरो को वन से रिप्लेस कर दो। तो ये जो वन है हमारा, ये रिप्लेस हो जाएगा किससे, जीरो से, और ये जीरो रिप्लेस हो जाएगा वन से, ठीक है। ऐसे ही ये वन रिप्लेस हो जाएगा जीरो से और ये रिप्लेस हो जाएगा वन से। तो हमें यहाँ पर जो वैल्यू है वो मिल गई वन जीरो वन जीरो बाइनरी, ठीक है। तो ये क्या आ गया, ये माइनस फाइव को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने 1's complement हमने निकाल लिया और 1's complement से हम इसको क्या कर रहे हैं, इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो इस तरह से ये जो 1's complement है इस तरह से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। एक एग्जांपल और ले लेते हैं हम, zero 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 one one zero zero one, ये बाइनरी में है और हमें इसको क्या करना है, 1's complement इसका कैलकुलेट करना है, ठीक है। कैसे करेंगे, सिंपल वही हमें क्या करना है, जीरो को वन से रिप्लेस कर दो तो कितने वन आएंगे, कितने वन आएंगे यहाँ पर, वन वन वन, ठीक है। यहाँ पे टू जीरो, फिर टू वन और फिर आगे जीरो। तो इस तरह से क्या निकला है, इसका 1's complement निकला है, ठीक है। ऐसे ही हम यहाँ पर ले रहे हैं express the decimal number minus thirty nine as eight bit number in 1's complement. तो अब माइनस थर्टी नाइन को रिप्रेजेंट करना है। माइनस थर्टी नाइन को रिप्रेजेंट करने के लिए सबसे पहले आपको क्या चाहिए, प्लस थर्टी नाइन।
और थर्टी नाइन डेसिमल number system, ठीक है। तो इस तरह से हमें ये नंबर चाहिए। तो पहला इसका हम बाइनरी इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं, ठीक है। थर्टी नाइन का हम पहले क्या निकालेंगे, बाइनरी इक्विवेलेंट निकालेंगे। तो बाइनरी इक्विवेलेंट कितना आएगा इसका, one zero zero one one one, ये मिलेगा इसका बाइनरी इक्विवेलेंट। अब ये कितने बिट में है, one two three four five six, six bit में है। हमको क्या चाहिए, एट बिट। यहाँ क्या पूछा है, एट बिट रिप्रेजेंटेशन। तो बस आगे दो जीरो और लगा दो, ये बन गया हमारा क्या, eight bit representation of three nine thirty nine, ठीक है। अब इसका क्या निकालना है, माइनस, उसने पूछा क्या क्वेश्चन में, माइनस थ्री नाइन पूछा है ना, तो प्लस थ्री नाइन मिल गया है, 1's complement निकाल लो, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, माइनस थर्टी नाइन में ये कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। करते हैं इसको अब है हम लिखेंगे माइनस थ्री नाइन टेन को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका 1's complement. तो जीरो को वन से रिप्लेस कर दो, वन को जीरो से रिप्लेस कर दो, ये आ गया माइनस थ्री नाइन का रिप्रेजेंटेशन इन बाइनरी फॉर्म, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, माइनस के जो नंबर हैं उन्हें हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल पर चलते हैं। तो यहाँ पर हमें जो एग्जाम्पल लेना है वो लेना है binary subtraction के लिए, ठीक है। और हम यहाँ समझेंगे कि binary subtraction को हम यहाँ पर 1's complement की हेल्प से किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। बेसिकली जो 1's complement है वो निकाल क्यों रहे हैं, अगर हम जो जनरल रूल है subtraction का, binary subtraction, अगर हम उसको यूज करते हैं तो जो छोटे नंबर हैं, जो छोटे साइज के जो नंबर्स हैं उनको कैलकुलेट करना आसान हो जाता है। पर अगर जहाँ पर ये नंबर लार्ज हो जाए वहाँ पर वो रूल्स को अप्लाई करना थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है। इसीलिए 1's complement और 2's complement को यहाँ पर लेकर के आया गया, ठीक है। तो चलो अब हम क्या करने वाले हैं, हम binary subtraction को यूज करेंगे। अब इसके लिए हमें क्या करना है, रूल को समझना है। इससे पहले एक अपील कि वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलो इस वीडियो को आगे हम लेकर के चलते हैं। यहाँ पे हमें रूल निकालना है। हमने यहाँ पर दो नंबर ले लिए, एक ए है हमारे पास और एक हमारे पास बी है, दोनों बाइनरी नंबर है। ए में से मुझे बी को सब्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो रूल क्या फॉलो होगा, रूल फॉलो ये होगा कि हमें जैसे सब्सट्रैक्ट करना है उसका 1's complement निकालना है सबसे पहले, ठीक है। उसके बाद क्या करना है सेकंड स्टेप में, सेकंड स्टेप में A plus one's complement of B two, मतलब जो आपने बी का 1's complement निकाला है उसको ए के नंबर से आप उसे क्या करें, ऐड कर दें, ठीक है। और ये एडिशन कैसा होगा, बाइनरी एडिशन होगा। ध्यान रखना ये कैसा एडिशन होगा, बाइनरी एडिशन होगा, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, हमें जो दो बहुत ही खास रूल हैं जिन पर हमें ध्यान रखना है और वो है फाइनल कैरी अगर वन आती है, भाई एडिशन है ना, बाइनरी एडिशन है, तो अगर बाइनरी एडिशन है तो कैरी भी आएगी इसके अंदर, ठीक है, और नहीं भी आ सकती। अगर कैरी वन आती है तो हमारा जो subtraction होगा किस तरह का होगा, पॉजिटिव subtraction होगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये है कि अगर आप ग्रेटर नंबर में से स्मॉलर को सब्सट्रैक्ट करोगे तो आपका जो रिजल्ट है वो पॉजिटिव आएगा, ठीक है। और अगर स्मॉलर में से अगर आप ग्रेटर को सब्सट्रैक्ट कर रहे हो तो कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा, ठीक है, ऐसा ही है, ठीक। तो यहाँ पर अगर कैरी वन है तो हमारा जो subtraction कैसा कैसा होगा, पॉजिटिव होगा एंड एंड ट्रू फॉर्म कैसा होगा, ट्रू फॉर्म में ये होगा, यानी कि हमें इसको चेंज करने की जरूरत नहीं, बस हमें ध्यान क्या देना है, हमें इसको ऐड कर देना है। जो भी हमारा रिजल्ट आएगा इस कैरी को, जो भी कैरी आई है, ये जो वन आया है उसे रिजल्ट में ऐड कर देना। कौन से रिजल्ट में, इस सेकंड स्टेप के रिजल्ट में उसको ऐड कर देना है, ठीक है। इसके बाद जो फोर्थ रूल है वो कहता है कि अगर कैरी जीरो है, यानी कि कैरी जनरेट नहीं हुई, ठीक है, कुल मिला के क्या है, कैरी जनरेट नहीं हुई। अगर कैरी नहीं आती इसका मतलब आपका रिजल्ट किस तरह का है, नेगेटिव है, और उससे फाइंड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वापस से 1's complement करना पड़ेगा, उसको रिवर्स करना पड़ेगा, कुल मिला के उसको इन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको जो एक्चुअल जो मैग्नीट्यूड है वो आपको उसमें आपको मिल जाएगा। आपको बस क्या करना पड़ेगा, साइन आगे उसके नेगेटिव लगाना होगा, क्योंकि वहाँ पे कैरी जनरेट नहीं हो रही, ये रूल है इसका, ठीक है। चलो हमारे पास दो केसेस हैं इस तरह से स्टडी करने के लिए। पहला, ए बी दोनों पॉजिटिव हैं और इसमें से ए जो है वो बी से ग्रेटर है, ठीक है, ए जो है वो बी से ग्रेटर है। ऐसे ही दूसरा जो केस है वो क्या है, ए और बी दोनों पॉजिटिव हैं पर ए क्या है, बी से स्मॉलर है। तो ये हमें केसेस स्टडी करना, ठीक है। पहला जो केस है वो क्या है, one zero one one minus zero one zero zero, इसे हमें क्या करना है, सब्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो पहले मैं क्या करूंगा, मेरे लिए ए कौन है, ए क्या है मेरे लिए वन जीरो वन वन है, बी क्या है zero one zero zero B है। तो मैं क्या निकालूंगा, पहले बी का 1's complement निकालूंगा, ठीक है। हमें क्या करना है, इस बी का 1's complement निकालना है, ठीक है, निकाल लेते हैं इसका। अगर बी का 1's complement निकालूं तो क्या मिलेगा मुझे, वन जीरो वन वन ये मिलेगा, ठीक है। अब क्या करना है, सेकंड स्टेप क्या थी, सेकंड स्टेप थी ए और इस 1's complement को ऐड कर दो, ठीक है, ऐड कर देते हैं वन जीरो वन वन और ऐसे यहाँ का वन जीरो वन वन ऐड करते हैं इसको, तो वन वन क्या मिलेगा मुझे, जीरो मिलेगा। कैरी वन जनरेट होगी यहाँ पर, one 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 triple one है तो यहाँ पर वन आ जाएगा, यहाँ पर वन आ जाएगा तो ये वन हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, वन जीरो ये हो जाएगा, ठीक है। अब जरा देखो ये क्या हो रहा है, ये देखो ये क्या है, ये कैरी है ना, वंस कैरी है ना, तो हम क्या करते हैं इसको ऐड कर देते हैं ना, यही है हमारा रूल। एक बार देख लेते हैं, देखो जरा, अगर वन कैरी जनरेट हो तो क्या करना है, ऐड करना है, किसमें ऐड करना है, सेकंड स्टेप, जो सेकंड स्टेप है उसके रिजल्ट में उसको ऐड कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको ऐड कर देंगे, तो ज़ीरो वन वन ज़ीरो हम इसको वन को यहाँ पर ऐड करेंगे, मिलेगा क्या मुझे, ज़ीरो वन वन वन। तो ये मेरा जो है ये आ गया फाइनल रिजल्ट मुझे यहाँ पर मिल गया, ठीक है। इसे अगर हम वेरीफाई करें सिंपल subtraction रूल से तो ये हमारा रिजल्ट मिलना चाहिए, ठीक है। हम इसको यहाँ पर subtraction रूल यहाँ पर लगा करके इसको एक बार वेरीफाई कर लेते हैं। तो वन ज़ीरो वन वन हम सीधा डायरेक्ट इसको लिखते हैं ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो और subtraction वाला जो रूल है वो ऊपर हम अप्लाई कर देते हैं, ठीक है।
तो वन में से ज़ीरो जाएगा तो वन बचेगा, इस वन में से ज़ीरो जाएगा तो वन बचेगा। अब ये ज़ीरो आ रहा है, ज़ीरो में से वन को सब्सट्रैक्ट कर नहीं सकते तो भाई कैरी लेना पड़ेगी हमको एक, सॉरी कैरी नहीं, बोरो लेना पड़ेगा। तो वन ज़ीरो हो गया, वन ज़ीरो में से वन जाएगा तो क्या मिलेगा मुझे वन। अब जब वन से ज़ीरो वन से आपने वन ले लिया तो बचा क्या ज़ीरो, तो सिर्फ ज़ीरो बचेगा। देखो जरा वेरीफाई हो गया सिंपल रूल से, ठीक है। तो इस तरह से हम subtraction को कैलकुलेट कर सकते हैं। अच्छा, सेकंड केस क्या है हमारे पास, फोर माइनस नाइन। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, बी जो है, जो ए है वो स्मॉलर देन बी है, तो हमें यहाँ पे एक चीज़ समझ में आ गई कि इसका जो रिजल्ट होगा वो नेगेटिव होने वाला है, ठीक है। रूल हम अप्लाई करेंगे और उस रूल से हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो फोर, सबसे पहले फोर की बात करेंगे हम। फोर का हम निकाल लेते हैं बाइनरी, तो बाइनरी क्या निकलेगा इसका, ज़ीरो वन डबल ज़ीरो, ये आ गया बाइनरी, ठीक है। नाइन का क्या होता है, वन ज़ीरो ज़ीरो वन होता है। अब बी को सब्सट्रैक्ट करना है, बी है नाइन, यानी कि हमको 1's complement किसका निकालना पड़ेगा, इसका निकालना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा, ठीक है, निकाल लेते हैं इसको। ये आएगा ज़ीरो वन वन ज़ीरो, ये आ गया इसका 1's complement. दोनों को ऐड करना है, ठीक है, ऐड कर देते हैं, ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे हम लेते हैं इसको ज़ीरो वन वन ज़ीरो, ठीक है। तो ज़ीरो ज़ीरो का एडिशन ज़ीरो, यहाँ वन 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 का addition zero, carry one generate होगी तो यहाँ पे आ गया वन, ठीक है। क्या फाइनल कोई कैरी जनरेट हुई है? नहीं, कोई फाइनल कैरी यहाँ पर जनरेट नहीं हुई है। जो एक्स्ट्रा जो बिट यहाँ पर आना चाहिए थी इस जगह पर, इस जगह पर एक फाइनल कैरी जनरेट होना चाहिए थी, वो नहीं हुई है। इसका मतलब हमारा जो रिजल्ट है वो किस तरह का है, नेगेटिव है। एक बार अपन और इसको देख लेते हैं, ठीक है। या हम इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि यहाँ पर ज़ीरो क्या आया, यहाँ पर जो कैरी आई वो क्या आई, ज़ीरो आई कैरी, यहाँ पर कोई कैरी नहीं आई, ज़ीरो कैरी आ गई, ठीक है। चलो तो रूल को हम देख लेते हैं एक बार। ये रूल क्या बोल रहा है, if carry is zero then the result is negative. आपका रिजल्ट कैसा होगा, नेगेटिव होगा। और इसको फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, उस नंबर का जो रिजल्ट आया है उसका 1's complement निकाल लें तो आपका नंबर आ जाएगा, ठीक है। करते हैं इसको, इसे वापस से हम करेंगे तो हमारे पास नंबर है वन ज़ीरो वन ज़ीरो, इसका क्या ले, लेना है हमें, 1's complement हमें इसका कैलकुलेट करना है, ठीक है। क्या आएगा 1's complement, zero one zero one, ठीक है, ये आ गया। अब ये नंबर किसका है, ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ये फाइव का है। तो जो हम लिखेंगे फाइव तो उसके आगे क्या लगाना पड़ेगा हमें, माइनस लगाना पड़ेगा। क्यों लगाना पड़ेगा, क्योंकि कैरी जनरेट नहीं हुई थी और रूल के हिसाब से जो आंसर है वो कैसा है, नेगेटिव होगा। तो जब हम इसे कन्वर्ट कर लेंगे, रिवर्ट कर लेंगे, तो हम क्या लगा देंगे, उस नंबर के आगे माइनस का साइन लगा देंगे। जरा यहाँ देखें अगर हम, तो फोर माइनस नाइन है, अगर हम सब्सट्रैक्ट करेंगे तो रिजल्ट तो फाइव आएगा, पर चूंकि नाइन ग्रेटर है फोर से तो आंसर किसका होगा, नेगेटिव का फाइव आएगा, जो इससे वेरीफाइड होता है। ठीक है, चलिए, तो उम्मीद है ये कॉन्सेप्ट आपके समझ में आ रहा होगा। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो। नेक्स्ट एग्जांपल हम चल रहे हैं twenty five to minus fourteen using the eight bit ones complement method, यानी कि हमें क्या करना पड़ेगा, इसको एट बिट में कन्वर्ट करना पड़ेगा इन दोनों नंबर्स को, और फिर उसका जो भी कॉम्प्लीमेंट मेथड है वो हमें यहाँ पर अप्लाई करना है। ठीक है, ट्वेंटी फाइव को हम निकाल लेते हैं। ट्वेंटी फाइव का क्या होता है, one one zero zero one. ठीक है, ये कितने का है, फाइव का है, तो एट बिट में कन्वर्ट करना है ना, one two three three zero और हमें यहाँ पर लगाना पड़ेगा। हो गया, ठीक है। ऐसे ही अगर हम फोर्टीन की बात करेंगे तो फोर्टीन का क्या है, वन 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 जीरो, चार बिट में आएगा फोर्टीन का। अब आगे चार जीरो और ऐड कर दो, ये हो गया एट बिट कन्वर्जन। ठीक है, हो गया, चलो ठीक है। अब यहाँ पे बोला ऐड करना है twenty five plus minus fourteen को ऐड करना है। भाई ऐड करने का मतलब सीधा सीधा पच्चीस में से क्या करना है, चौदह को सब्ट्रैक्ट करना है, ट्वेंटी फाइव में से फोर्टीन को सब्ट्रैक्ट करना है। ठीक है, तो यही चीज़ है। ठीक है, तो फोर्टीन को सब्ट्रैक्ट करना है तो यहाँ पर माइनस फोर्टीन हमें लेकर के आना है। तो माइनस फोर्टीन जो है उसका हमें मतलब माइनस फोर्टीन मतलब उसका फोर्टीन का 1's complement लेना पड़ेगा। ठीक है, ले लेते हैं 1's complement. क्या आएगा, one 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 three zero और फिर वन, ये आ गया इसका 1's complement. ऐड कर देते हैं दोनों को, zero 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 one one zero zero one और जीरो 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 वन। ठीक है, ऐड करें तो क्या मिलेगा मुझे यहाँ पर, वन वन से जीरो कैरी वन यहाँ पर आ जाएगा, ये जीरो बचेगा, ये वन बचेगा, वन वन जीरो फिर वन वन जीरो फिर वन वन जीरो फिर वन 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 जीरो। जरा देखो यहाँ क्या हो रहा है, ये वन फाइनल जो है वो कैरी जनरेट हुई है। अगर ऐसा है तो हम क्या करेंगे, इसको इस नंबर में वापस से ऐड कर देंगे। ठीक है, जीरो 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 फिर जीरो फिर वन जीरो वन जीरो, इसमें हम क्या करेंगे, इस वन को ऐड कर देंगे। यहाँ साइन इधर न लगा करके हम इसको साइन को इधर लगा देते हैं। ठीक है, तो four zero one two three four one zero one one. ठीक है, ये आ गया हमारा आंसर।
अब यहाँ पर हम नेक्स्ट एग्जांपल और लेते हैं। अब यहाँ पर क्या हो गया, 25 माइनस का है, 14 प्लस का है, ठीक है। चलो अब इसे सॉल्व करना है 1's complement मेथड को यूज़ करके। तो यहाँ पर हम 25 का क्या निकालें, पहले 1's complement निकालते हैं। 25 का हमें प्लस 25 का हमारे पास बाइनरी नंबर है, हम डायरेक्ट इसका क्या निकाल लेते हैं, 1's complement हम इसका कैलकुलेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे प्लस 14 और फिर माइनस का 25, इसका हम रिजल्ट निकालेंगे। तो पहले 14 हम लिख लेते हैं, 14 हमारे पास ऑलरेडी है, 0 0 0 फिर 0 फिर 1 1 1 0, ठीक है। अब माइनस का 25, जो 25 है इसका 1's complement ले लो, तो 1 1 1 0 0 फिर 1 1 0, ऐड कर लेते हैं इसको, ऐड करना है ना, ठीक। 0 1 1 का 0 ट्रिपल वन, वन आएगा, डबल वन ज़ीरो, फिर यहाँ पर 1 आएगा। अब जरा देखो क्या आ रहा है, 1 1 1। क्या कोई यहाँ पर कैरी जनरेट हुई? नहीं, यहाँ पे कोई कैरी जनरेट नहीं हुई, यहाँ पर 0 है। इसका मतलब हमारा जो रिजल्ट है वो किस तरह का है, नेगेटिव नेचर का रिजल्ट है यहाँ पर। और इसको वापस हमें लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, वापस से फाइंड करने के लिए हमें इसी नंबर को जो हमारा रिजल्ट आया है ऐड होने के बाद, इसका हमें 1's complement लेना पड़ेगा, ठीक है। 1's complement यहाँ पर ले लेते हैं। तो जब 1's complement लेंगे तो क्या मिलेगा यहाँ पर हमें, 0 0 0 0, ठीक है। और यहाँ पे क्या मिलेगा, 1 0 1 1, ये आ गया यहाँ पर हमारा रिजल्ट, ठीक है। अगर हम यहाँ पर देखें तो हमें रिजल्ट कितना मिल रहा है, 11 मिल रहा है, पर किसका मिल रहा है, माइनस का। और ये जो 1011 है ये किसका नंबर है, 11 का ही तो है। ये जो है वो किसका है, 11 का तो है, पर हमने यहाँ पर कैरी कैसी है, 0 है, यहाँ पे कोई कैरी जनरेट नहीं, इसका मतलब इसका नेचर किस तरह का है, नेगेटिव नेचर का है। तो यहाँ पर साइन हम क्या लगा देंगे, माइनस का लगा। उम्मीद है ये एग्जाम्पल अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, 25 टू माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। चलो तो 25 का हमने ऑलरेडी यहाँ पर निकाला हुआ है, 0 0 डबल वन डबल ज़ीरो वन, ठीक है, डबल वन डबल ज़ीरो वन और एक दो तीन, ये हो गया 8 बिट। माइनस ट्वेंटी फाइव, इसी नंबर का क्या करना है, कंप्लीमेंट करना है, ठीक है, कर देते हैं, 1 1 1 0 0 1 1 0, ऐड करते हैं, क्या मिलेगा मुझे यहाँ पर, 1 1 1 1 1 ट्रिपल वन। क्या कोई कैरी जनरेट हुई? नहीं, कोई कैरी जनरेट नहीं हुई, मतलब हमें इसका फिर से क्या निकालना पड़ेगा, इस रिजल्ट का 1's complement निकालोगे वो फाइनल रिजल्ट होगा, ठीक है। निकालें तो क्या मिलेगा, 0 0 0 0 0 0 0 0, ये आ गया 1's complement. अब जरा देखो यहाँ पर भाई 25 और माइनस ट्वेंटी फाइव को अगर हम ऐड करेंगे तो रिजल्ट क्या मिलेगा, 0 मिलेगा ना। देखो वेरीफाइड है पूरा, ठीक है। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलना।